इस कारिक्रम के पुर्ण्यार जग हैं विद्या अरह गुरु भक्ते परिवार संग श्री राजेश लीना जैन निकेत प्रियांका जैन सजल प्रग्या जैन सुनील समता जैन एवन पारस राजनी अदविक, सम्यक जैन समस्त परिवार बीना मद्यप्रदेश श्री मथी चमपा जैन शिक्षिका, संजय संगीता, शरद रश्मी, अक्षद, आर्या, अर्ग, तीर्थ समस्त जैन परिवार बीना मद्यप्रदेश श्री गुलजारी लाल, चिरोंजी बाई, प्रदीप रिंकु जैन, कुमारी प्रयंका, शैली, शालनी आधी समस्त नौगा परिवार बीना मध्य प्रदेश श्री चंदरभान चंदा जैन, एड़ोकेट आशी श्रिचा, अभिशेक नेहा, आनन्द, अने, आगम, अन्वी, आशिका जैन, समस्त जैन परिवार बीना मध्य प्रदेश श्री मातेश्वरी शांती बाई, श्री मासाब पीसी जैन, श्रीमती विमला बहन जी, आलोक रीना जैन, मीठी, स्वीटी, समस्त जैन परिवार बीना मध्य प्रदेश एड़ोकेट अशोक साधना जैन, लालू प्रीती जैन, अनिकेद, प्रख्या, प्रग्या, चानी, मयंक जैन, समस्त जैन परिवार बीना मध्य प्रदेश इस संसार में जो कुछ भी है वह सव नासवान है सब कुछ छण भंगुर है यह संसार ही परिवर्दन सील है इस संसार में कुछ भी इस्थिर नहीं है ऐसी अस्तिरता भरी संसार में हम आखिर सहारा किस का लें आप लोग सोचते हैं कि हमने बहुत सारा इंतिजाम कर लिया हमने बहुत सारी विवस्ता बना ली क्या जो तुमारे द्वारा जोड़ी हुई संपत्ति तुमारे द्वारा जोड़ी गई विवस्ता कब तक साथ देगी है तुमें इसका विश्वास बोलो जो हमने संसार में जोड़ा है बड़े अर्मानों से तुमने सुंदर सा घर बनाया क्या घर तुमारा साथ देने वाला है चाहे कर भी वो घर तुमारा साथ नहीं दे सकता है फिर हमें संसार में सरण किसकी ले जिसकी सरण हमें लेना चाहिए उसकी तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता है और जिसकी सरण मुझे नहीं लेना चाहिए उसकी तरह हम राज दिन उसकी बिवस्ता में पागल बने घूम रहे बोलो बास सच है की नहीं कौन हमारा संसार में सहारा है है कोई सहारा तुमारा बोलो पिता जी कहते हैं हमारा बालक हमको ब्रद अवस्ता में सहारा बनेंगे पर मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि तुम ब्रद अवस्ता देख पाओगे की नहीं एक कोई जरूरी है अरे एक पल की भी हमारे पास एक पल का भी हमें कोई भरोसा नहीं कि ब्रद्ध तो कहां पर देखोगे फर किसकी सरण में जाएं कहां जाना है बोलो मरास्री अभी यहां से छूटेंगे घर जाएंगे नास्ता करेंगे कुछ काम को देखेंगे चावी लेकर के दुकान जाएंगे जुकान पर नोकर को ढूड़ेंगे ग्राहक को देखेंगे यह तुमारे सरण नहीं है यह तुस संसार में आसरण है आज हमें बात करना है असरण भावना की इस संसार में कोई भी तुमारा सरण नहीं है एतय मान करके चलना किस की सरण में जाए जो तुमें सुरक्षा दे सके जो तुमें संरक्षड दे सके जो तुमारी बिबस्ता को बास्तों में सासुत बना सके संत कहते इसका एदी हम गहराई से विचार किया जाए तो संसार में कहीं पर भी सुरक्षा नहीं है कहीं पर भी संरक्षड नहीं है कोई भी सरण नहीं है कोई भी सात नहीं है संसार की हर वस्तू और संसार का हर व्यक्ति अपने आप में अनित है आसाहाए है तुमारा इस बात पर विश्वास बोलो कौन है तुमारा सरण कोई भी सरण नहीं है यदि हमारा संसार में सरण है तो एक मात्र हमारी अपनी आत्मा ही है संत कहते हैं बाहर सरण खोजने की जरूरत नहीं है तुम जितना भी बाहर भागोगे उहां पर तुमें कहीं पर भी सरण मिलने वाली नहीं है तो फिर सरण है कहा अपनी आत्मा में आत्म कैंद्रत होने की जरूरत है आत्मा का रसा स्वादन हमें आना चाहिए आत्मा की पहचान हमें होना चाहिए आज तक हम संसार में परी भिर्मन कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं क्योंकि हमें अपनी आत्मा की पहचान नहीं होने के कारण जिस दिन तुमें अपनी आत्मा का आत्म बोध हो जाएगा उस दिन तुमें संसार के सारे सायोगी साथ सब तुम्हें निरर्थक दिखाई देने लगेंगे लेकिन अभी हमें मजा तो सुनसार में ही आ रहा है यह मजा नहीं तुम्हारे जीवन की पक्की सजा है कई लोग जीवन को सजाते हैं फिर अंत में सजा भोग करके चले जाते हैं कोई व्यक्ति अपराद करता है उसको सजा मिलती है कोई व्यक्ति अच्छे कार करता उसको सजा दिया जाता है दोनों में अंतर है एक सजा पा रहा है एक को सजाया जा रहा है तुम क्या चाहते हो सजा चाहते हो के जीवन को सजाना चाहते हो बोलो बाहर के सारे संयोग दुख मैं है संयोग के साथ बियोग जुड़ा है जन्म के साथ मरण जुड़ा है अच्छे के साथ बुरा लगा हुआ है लाब के साथ हानी जुड़ी हुई है संपन्यता के साथ विपन्यता जुड़ी हुए संसार में कहीं पर भी एक रोपता दिखाई नहीं देती है कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई पतला है, कोई मोटा है, कोई अपना है, कोई पराया है इस संसार की नीती है इस दुख्वरी संसार में हमने क्या पाया दुख ही पाया है संत कहते हैं संसार की हर बस्तु हर ब्यक्ति अपने आप में आसरण है अनात है जो सुयम अनात है वह हमें सनात कैसे कर सकता है बोलो है आपके पास कोई ताकत आप सुयम परिशान हो रहे हो दूसरों को समाधान दे सकते हो क्या कोई भी आपके पास आयो और आप उल्जन में उल्जे हुए है भाई सब मेरा थोड़ा काम बना दो तो आप क्या कहोगे तो मैं समझ में नहीं आता मैं खुद परिशान हूँ उसको गहराई से जानने की कोशिस करो संत कहते हैं तुम संसार में जब तर बहर मुखी बने रहोगे तुम संसार में सिर्फ परिशान परिशान ही होते रहोगे जिस दिन तुम अपनी आत्मा पर आत्म केंद्रत हो जाओगे तुम्हें फिर कोई संसार में भटका नहीं सकता है परिशान नहीं कर सकता है असरन भावना कहती है तुम संसार में अधी अपने आपको सरक्षा पाना चाहते हो तो अपना आत में कैंद्रत होने की जरूरत है जो सुयम आ सुरक्षत है वो हमें सुरक्षा प्रदान नहीं कर सकता है जो सुयम अस्तर है वो हमें इस्तरता नहीं दे सकता है असरन भावना यहीं कहती है सरन की चाहे में इदर उधर भागने के से कोई लाव नहीं मिलता लाव नहीं मिलेगा अपने आप में केंद्रत होने की जरूरत है तुम अपने आप को सासता मानना चाहते तो अपनी आत्मा में आत्म केंद्रत हो जाओ तुम्हें सरक्षा भी मिलेगी तुम्हें सरक्षण भी मिलेगी और तुम सनात हो जाओगे बोलो जुसे तुम बचाना चाहेते हो वो तो नस्वर है तुम जिसे बचाना चाहेते वो नस्वर हो छण भंगुर है उसे कभी बचाया भी नहीं जा सकता है सब नासवान है हमारा जीवन दो तरह का जीवन है एक मरत जीवन एक आमरत जीवन बाहर का जो जीवन तुम्हें दिखाई दे रहा है मरत जीवन है बिनस्वर है छण भंगुर है नासवान है इसे हम बचाने की जितनी भी कूसिस करें इसे बचाया नहीं जा सकता है इसे समालने का हम कितना भी प्रयास करें इसे समाला नहीं जा सकता है इसका सरूप ही ऐसा है या उत्पन होता है बिनिष्ट होता है उत्पन होता है बिनिष्ट होता है नश्ट होता है आता है और चला जाता है मरत करते ही कहते ही उसे हैं जो हर रोज मर रहा है रोज ही नहीं पल पल हमारी मृत्तू हो रही है एक एक स्वांस हमारे से अलग हो रही है इसी को कहते हैं मृत्त जीवन जगत में जो कुछ भी तुम नहीं दिखाई दे रहा है वह सब मर्त है अमर्त कुछ भी नहीं है बाहर तुम जो कुछ देख रहे हो इस सब विद्वन सी है नास होने वाला है उसे हम बचा नहीं सकते हैं और जो भीतर का हमारा जीवन है वो अमरत है उसे कोई मार नहीं सकता है संद कहते हैं ब्यक्ती को कोई मृत्तू से बचा नहीं सकता है बचाने की कोसे तुम कितनी भी कर लेना मृत्तु से कभी ब्यक्ति को बचा नहीं सकते हैं हाँ इतना अवश्य है मृत्तु के डर से हम बच सकते हैं संद कहते हैं जो मरने वाला है उसे बचाने की तुम कितने भी कोशिस करो उसे बचा नहीं सकते हैं और जो बचाने योग है उसकी तरब तुम्हारा ध्यान भी नहीं है असरन भावना हमें कुल यही प्रेणा देती है जगत में जितने भी पधार्त हैं सब पधार्त कैसे हैं नासवान है आपने जब घर बनाया था घर का कैसा लगता था बहुत सुंदर लगता था पचास साल बाद साड़ साल बाद घर की हालत कैसी हो जाती है बिगड़ जाती है जब आपका जन्म हुआ था जब आप युवा थे तब आपकी तागत कितनी थी और आज सत्तर पचत्तर साल को पार कर रहे हैं आपकी तागत क्या उतनी ही है यही जीवन हमारा मर्त जीवन है हर पल हमारी एक एक पर आये मृत्व को प्राप्त हो रही है एक एक स्वास हमारी मृत्व को प्राप्त हो रही है लेकिन संत कहते जो तुमारी आत्मा है इसको ना कोई मार सकता है ना इसको कोई गला सकता है ये तो अजर अमर अभिनासी आत्मित्त्त है है तुमारे पास इसकी पहचान बोलो नहीं है ना जब इसकी पहचान नहीं है तो ही इसलिए तो हम संसार में जो बचने योग नहीं है उसको बचाने की हम कोशिस करते हैं पर संत कहते हैं इसे कोई बचा भी नहीं सकता है ना माया अमर है ना काया अमर है ना दौलत अमर है ना सुहरत अमर है ये सब नासवान है च्छण भंगुर है असरन भावना कहती है संसार की बाहिस आयोग जितने भी है उनमें सरन ढूढ़ना बैसा है जैसे कोई व्यक्ति जलते हुए बास के नीचे जाए और च्छाया मांगे उसे तुम क्या कहोगे? बोलो मूर के कहोगे संसार के संयोगों में सरन ढूंडना बैसा ही जैसे कोई जलते हुए बास के नीचे जाए और एक कहे कि मुझे च्छाया मिल जाए सीतल च्छाया मांगे बांस के जलती हुए पेड़ के नीचे कभी किसी को सीतल च्छाया मिली बोलो सीतलता की अनभूती भी नहीं होगी जो खुद जल रहा हो वो दूसरों को सीतलता कैसे प्रदान कर सकता है जो स्यम मर रहा हो दूसरों को कैसे बचा सकता है जो स्यम आ सुरक्चत हो दूसरों को सुरक्चा कैसे प्रदान कर सकता है जो स्यम भंगुर हो जो दूसरों को कैसे स्वासत बना सकता है इस सत्त की प्रतिती ही असरन भावना का मूल उदेश है जिस छण तुमें इस असरन भावना की प्रतीती होने लगेगी संसार में फिर तुम ज़्यादा देर नहीं टिकोगे तुम कहोगे इस संसार तो नासवान है छण भंगो रहे छण चही है इस संसार में मुझे अब रहना ही नहीं है क्यों? क्योंकि हमारा जीवन ही मरन की ओर जा रहा है हर पल हमारी परियाएं चीन हो रही है हमारा सरीर चीन हो रहा है हमारी आवाज में अंतर आ रहा है हमारी दृष्टी में अंतर आ रहा है हमारे कानों की सुनाई में भी अंतर आ रहा है बोलने में जीव लड़करा रही है अब बताओ किसको तुम सासत मानो पांचों इंद्रियां तुमारे जीवन में मिली है क्या जीवन में पांचों इंद्रियां एक सी एक समय तक रहेंगी बोलो नहीं तो किस पर हम विश्वास करें है बिस्वार तुम्हें अपने ऊपर स्री मातेश्वरी शांती बाई श्री मासाब पीसी जैन श्रीमती विमला बहन जी, आलोक रीना जैन, मीठी, स्वीटी, समस्त जैन परिवार बीना मध्य प्रदेश एड़ोकेट अशोक साधना जैन, लालू प्रीती जैन, अनिकेद, प्रख्या, प्रग्या, चानी, मयंक जैन, समस्त जैन परिवार बीना मध्य प्रदेश श्री रमेश चंद सुशीलाजी, अभैश्वेता, आनन्द गुंजन, अनज रचना, अंश हर्षिता, समस्त जैन परिवार बीना मध्य प्रदेश श्री पवन मनीशा पिंकी जैन, प्राची, हर्ष, प्रिंसी जैन, समस्त कोलुवा वाला परिवार बीना मध्य प्रदेश झाल झाल